ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 मार्च मंगलवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आप वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए द आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाव प्राप्त होने की भी संभावना पा दोस्तो साथ ही साथ शिक्षा के छेतर में भी आपको आज अनुकूल पहिणाम प्राप्थ होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्थ होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गणमाने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छित्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दौरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिंदिगी पूरी तरह से जिएंगे जया दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जया दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी महनत का आज आपको भरपूर फल प्राब्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा अज आपके लिए क्या नेगरिटीव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परशपर संबंध होना बहुत जरूरी होता है। आप सासी तता पराकर में व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं। इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती सात आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी मेहनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असान्ती के साथ-साथ कार्रय विवशाय में भी आज वेवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिसानियों से कार्रय योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती है अथे साथणी रखना आपके लिए अनिवर रहे दोस्तो साथ-साथ आपका शक्की स्वयभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उद्पन कर सकता है बच्चों पर ज़्यादा अनुशासन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वयभाब में आज आप ठोड़ा लचीला पनला ये पिता का सम मान करें कुछ मतवेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ साथ आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मौमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यात्त्राओं के क करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदों की एक लंबी श्रंखला के पनपने के करण आपको समंझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साथ धन रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तों अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तों प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अतियुत्तम रहेगा या दोस प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवश्य केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपके गुप्त योजनाओं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी जया दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फाइदा होगा जया दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज आपके लिए सबी आसानी से सफल होंगे कारोबार विस्टार की आज आप योजनाए बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पैसे के लेने दिन में भी थोड़ी सावधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्य ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पैसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से सम्मनित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्य ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेड़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे जया दोस्तों शारारिक्षे जादा मांसिक स्वास्थ पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत है आपको अपने क्रोध पर आज नियंतरन रखना होगा साथ साथ दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेड़ से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इश्णान आदिश निर्वत्र होने के बाद मिट्टी के बरतन में भगवान बजरंग बली जी को बूंदी का भूग लगाएं और फिर इसके बाद गरीबों में दान करें जहां दोस्तो ऐसा करने से भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कार रहें भगवान बजरंग बली के आशिरवाद से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को करना ना भूलें धन्यवाद